आप सभी ने एक्शन मूवीज में विलन को, हीरो या हीरोइन को बेहोश करने के लिए chloroform का यूज करते हुए तो देखा ही होगा। जी हाँ, आप सब देखते होंगे भी 10 सेकंड के अंदर कैसे हीरो हीरोइन बेहोश हो जाते हैं, पर एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। जैसे ही chloroform किसी भी इंसान को सुंघाया जाता तो वो 6 से 8 मिनट के बीचों बीच में अनकॉन्शियस होता है। हालांकि आजकल इसको यूज नहीं किया जाता है क्योंकि इसके कुछ साइड इफेक्ट्स थे, लेकिन पहले के टाइम में डॉक्टर भी इसका इस्तेमाल करते थे किसी सर्जरी या ऑपरेशन से पहले, ताकि पेशेंट को अनकॉन्शियस किया जा सके और उसका ऑपरेशन किया जा सके। तो कैसा लगा ये जानकर जरूर बताइएगा।